हरहर महादेव चैभूलेनाथ नमस्कार मैं शादना पांडे मागदैसन प्यापका स्वागत करती हूँ दोस्तो आज मैं बताऊंगी प्रदोस ब्रत में पूजा कैसे करना चाहिए देखिए आप ब्रत रखते हैं बहुत अच्छी बात है ब्रत नहीं रखते हैं और बीना ब्रत रखे भी ये पूजा विधी फालो करके आप पूजा करते हैं विश्वास मानिये दोस्तों ब्रत रखने से भी अधिक पूड़े फल मिलेगा क्योंकि भगवान जो है वो भाव के भूके होते हैं कभी भी सामगरी या फिर ब्रत की भूके नहीं होते हैं तो यदि आप ब्रत नहीं रख पाते हैं तो किसी भी प्रकार की मन में गलानी मतला आएगा आप जो है बड़े प्रेम से इस पूजा विधी को आप बताईए क्योंकि हर कोई ब्रत रख पाए यह संभाव नहीं है दूसरी चीज चलिए आगे जैसे जैसे याद आए कि वैसे जैसे चीज़े मैं बताती रहूंगी और दोस्तों इस वीडियो में आपको पूरी तरह से पता चल जाएगा कि आप महादेव की पूजा में क्या करते हैं और क्या गलतियां करते हैं सारी चीज़े जो भी मुझे लेगेगा कि आपको बताना चाहिए सीव पूजा के लिए जरूरी है वो मैं आपको साथ साथ बतात सार उपरतम आपको जल चड़ाना है यदि कोई बीमारी से पीडित है या मतलब रोग वगर ऐसे पीडित है तो जल में कुसा डाल लेजेगा और हां बहुत लोग कहेंगे दिदी पूजा का महुर्त देखिए इस समय शर्दियां चल रहे हैं महुर्त के चक्कर में पढ़ें साम को चले जाएं तो महुर्त के चक्कर में तो इस समय बिल्कुल मत पढ़िएगा दोस्तों इस इसका बहुत अच्छे से ध्यान रखिए कि बस आपको साम को प्रदोस के दिन मंदिर जाना है इस बार के जो प्रदोस है वो 21 नौंबर को पढ़ रही है यानि कि कल सोम भय बना रहता है उन सबसे मुक्ति मिलती है राहु केतु से मुक्ति मिलती है तो देखिए कुछ क्लिप जो है वो साइड डिलीट हो चुकी है तो पांचों चीजों से मैं सनान करा चुकी हूं अब बस शुरूप मौली चड़ा रहे हूं मौली के बार भगवान भोले नात क श्रिंगार हम चंदन से करेंगे सफेद चंदन से करेंगे अब कुछ लोग कहेंगे दिदी आप शिवलिंग को छूती हैं दिखिए हमारे यहां तो ऐसी कोई परंपरा नहीं थी जैसा कि मैं बार बार करती हूं बहुत कम उम्र की बहुत छोटी सी थी तभी से मैं शिव करती हूं तो वो मैं करती आई हूं आप लोग भी ऐसा कर सकते हैं क्योंकि मुझे लगता है प्रेम और स्रता से बढ़कर कोई नियम नहीं होता है देखिए आप चंदल लगा भोले नात को इतर लगा रहे हूं इतर भी शमर्पित कर दीजिए क्योंकि आपने मौली सरूप क से भी आप तयार कर सकते हैं अब भस्म बहुत सारे लोग पूछते हैं दीदी भस्म चढ़ा सकते हैं नहीं चढ़ा सकते हैं चढ़ाइए खूब चढ़ाइए आप कोई दिक्कत नहीं है थोड़ा सा भस्म भी यदि है तो भोले नात को उससे भी स्रिंगार होता है तो वो भी फूल पतियां वगर हैं पतियां का मतलब कि बेल पत्र फूल इत्या दिया हैं सब को आप आराम से बारी बारी चड़ाएं तो दोस्तों इस बार जो है एक करिश नौंबर को शोम प्रदोस पढ़ रहा है तो जो लोग इस प्रदोस का ब्रत रखना चाहते हैं बेहत सुभ ह आप ब्रत शुरू कर चकते हैं क्यूंकि इस ब्रत में शोम प्रदोस से सुरू करना भोलेनात की विशेश क्रपा दिलाता है तो कर लिजेगा और हाँ दोस्तों पूजा आप जरूर चाहते हैं नहीं। मैं तो कहती हूँ आप खाना खा लेजिए सीधा साधा जो खाना होता है बिना लसुन प्याज का खाईए और साम को नीधड़क मंदिर जाईए कोई भी मन में भ्रहम मत लाईए तो इस तरह से करके पूजा करिए बेल पत्र आप जितने ले गए हैं उनको घर से ही खूब अच्छी तरह से पहले साफ कर लिजे हाथों की अंगुठे से रगड़ रगड़ के उनको साफ कर दीजे और तब जाकर इनको रख करके मंदिर ले जाए या फिर घर पे पूजा करन लेकिन अच्छा चड़ाईए कटा फटा बिल्कुल भी मत चड़ाईए तो ये सब करिएगा उसके बाद एक दीप जो है प्रजवलित कर सकते हैं दीप किसाम की पूजा करने तो जरूरी ही होता है तो घी का या फिर तिल के तेल का दीपक आप जो है वो भोले रात की आए तो दूसरी चीज़ है दोस्तों कि आप एक लोटा जल भी चड़ा कर फोले रात को प्रशन कर चकते हैं यदि बहुत जादा चीज़ें नहीं मिल पाती हैं समय नहीं है लेकिन आज सोमवार भी है और प्रदोस भी है तो बहुत जरूरी है कि आज मंदिर जाएं चल कर क तो जाएं फिर देखिए जब कोई मुसीबत आती है तो फोले नात कैसे आपकी घर में चल कर चले आते हैं तो यह सारे बहुत सारे जो है नियम है और कुछ कहिए तो अनुभव है जब हम उनको प्राणों से जादा मतलब मानेंगे समझेंगे यह साधारण सी चीज़ समझे जब हम किसी की सेवा करेंगे तो वो तो हमारे लिए ततबर रहेगा है तो बस यही साधारण सी बात है और बोग हमारे पिता हैं वो तो हमसे भी वड़का ज्यादा ततबर रहेंगे तो चलिए ये तो मैं अपनी अनुभव अपनी बाते आपके साथ सेयर कर रहे हूँ मेरे सब कहने का मतलब यह है कि चाहे शोम प्रदोस हो या कोई अन्य प्रदोस हो पूजा करिए जरूर करिए ये काम आप जरूर करिए आप मंदिर जाए एक बार दर्शन करने घर में भी बहुत सारी बहने काते है दिदी घर में तो पूजा हो सकती है ना बिलकुल हो सकती है कोई समस्या नहीं है यदि आप मंदिर रही जा सकती है तो आप घर में पूजा करिए लेकिन मंदिर जाने से नहीं होता यह है कि जो मंदिर का स्यूलिंग होता है वो पूजित होता है तो वहां पूजन का विसेस महतो होता है मंदिर के शाड में जो है नंदी गौरी जी होती है गनेश जी होते है और कार्तिकेज जी होते है तो जब भोले नाथ के पूजा कर ले तो एक बार उनका भी पूजन कर ले वैसे तो आपको भी पता है कि शूलिंग में इन लोगों का पूजन भी हो जाता है भोले नाथ के शा साथ साथ आप भोले राज से अपने मन की बाते कहिए, वो कहिए जो आप भोले राज से कहना चाहते हैं, जो आपके मन में चल रहा है, बहुत जादा हल चल है, जो भी समस्चा है, बस बोलते रहिए, वो सब सुनते हैं, यदि विश्वास है, तो सिवलिंग के पास बैठ करके आप ये काम करके देखिए, वो सच में सुनते हैं, विश्वास करिए, बैठिए और बोलिए, वो सुनने लगेंगे आपकी बाते, करते रही है पूजन, दूसरी चीज बता दो दोस्तों, कि जब आप पूजा करें, तो पूरे मन से करें, कुछ भी सामान छूट गया है, या क प्रदोश भीड़ बहुत जादा होती है, तो करपूर कौरम कर लिजिए, हो गई भोले नात की आरती, इतनी कर लिजिए, करने के बाद आपकी पूजा पूरी हो गई, तो दोस्तों कम से कम जो है, वो पाथ चीज़े नहीं, लेकिन जल आप जैसे दूद दई, घी, सकर्ष जाद ये सारी चीज़े नहीं ले जा सकते, तो जल ले लिजे, बेल पत्र ले लिजे, फूल ले लिजे, भास्म, चंदन, ये सारी चीज़े एक बार ही मगा के रख लेंगे, तो हर बार की पूजा में ये काम आता है, तो ये सब कर लेजे, भोले नात की पूजा हो गई, अ देखें कुछ चीज़े पहले जैसे कि मत्तब पहले जो पूजा होती सी हमारे यहां घर पे तो समझ नहीं पाती थी दर्वाजे पी क्यों जल गिराया जाता है तो यह होता है कि जो आप बड़ों से देखते हैं वो करते जाते हैं तो ऐसे ही मैं गिराती जाती थी अब जैसे समय बिता वैसे पता चला कि यहां भी भोले नात के गण रहते हैं यहां इसलिए विसेश पूजन होता है दर्वाजों का तो विसेश करें न करें थोड़ा थोड़ा जल जरूर गिरा दे इससे उन्हें भी बहुत जादा प्रशनता होती है कि भोले नात के मतलब जो भक्त ह वो इतने दयालू होते हैं कि उनके गड़ों को भी भूलते नहीं हैं उन्हें पित्रिप्त और पूजित कर देते हैं और नंदी जी तो उनके गड़ों में अगर गड़ हैं सबसे स्रेश्ट हैं तो उनकी पूजा करिए बहुत अच्छी तरह से मै क्या करती हूं पहले जल स हैं सब नंदी जी को चड़ा देजिए चड़ानी के बाद आपकी पूजा जो है वो बड़ी आसाने से पून हो जाएगी तो प्रदोस के दिन एक बार फिर कहूंगी कोई प्रदोस काल का समय मत देखिए सर्दिया हैं तो आप जल्दी जाएए मंदिर बस दर्शन करके आए ज्यादा समय वगर के समयलों में मत पढ़िए बस उनके दर्शन करिए और सले आएए तो दोस्तो वीडियो कैसी लगी बताएगा जरूर अच्छी लगती है तो लाइक करें चैनल को सब्सकाइब कर लें दोस्तो जो नंबर आप देख रहे हैं इस पे आप कुंडली वगर दिखाना हो तो समपर्क कर सकते हैं और हाँ चैनल को सब्सकाइब कर लेंगे तो इस तरह की जो सास्त्रोक्त जानकारिया होती है वो आपको आराम से मिलती रहेंगी और दोस्तो जो इंस्टाग्राम फेस्बुक वगर का सब लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगा तो आप फालोग करना चाहें तो वहां से भी फालोग कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों भोले नात का नाम लेते रहे हर हर महादे जय भोले नात